एक्जिट पोल के आकड़े देखकर के नतीजों की तस्वीर यहाँ पर साफ होने का दावा किया जा रहा है क्योंकि मदर प्रिदेश के जादतर एक्जिट पोल में बीजेपी बहुमत का आकड़ा हासल करती हुए दिखाई दे रही है कई एक्जिट पोल ऐसे भी थे जिनमें बीजेपी के प्रचंड जीत दर्च करने का दावा कर दिया गया मतलब 2018 के जो नतीजे थे उनसे उबढ़ते हुए बीजेपी की तगड़ी वापसी का संकेत मिले है ऐसा इसलिए क्योंकि मदर प्रदेश के चुनाब में साथ बड़े एक्जिट पोल में चार ने बीजेपी को बहुमत मिलने की उमीद जता ही है जबकि तीन एक्जिट पोल ऐसे हैं जो कि कॉंग्रेस और बीजेपी में मात्र 19-20 का पर्क बताते दिखाई दिया है तो चलिए आपको बता देते हैं कि किस एजंसी के एक्जिट पोल में किसकी सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है एक्सेस माय इंडिया के एक्जिट पोल के साथ शुरुवात कर लेते हैं इसमें बीजेपी 160 सीट का आकरा पार कर गई है कॉंग्रेस 100 सीट तक भी आने ही पहुँच पाई है और ये मात्र अकेला एक्जिट पोल नहीं है बलकि सीनेक्स के एक्जिट पोल में भी बीजेपी को 140 से 160 सीटे मिलने का अनुमान जटाय गया है और कॉंग्रेस के खाते में यहाँ पर सिर्फ 80 सीट आती दिखाई दिया अब यह दो एक्जिट पोल मैंने आपको बता दिया जो यह साफ्त और पर कह रही है कि मदप्रदेश के अंदर बीजेपी की सरकार आती हुई दिखाई दे रही है और कॉंग्रेस के खाते इतनी ही सीटे मात्र आ रही है कि सरकार तो नहीं बन रही है यहाँ पर कॉंग्रेस की अब आगे अगर बढ़ें और यह आपने CNX का पोल देख लिया अब इसके आगे टुडेस चाणके का एक्जिट पोल क्या कह रहा है वो आपको बता देते हैं कॉंग्रेस की चौतर बीजेपी के 151 अन्न की 5 अंदेशा यही है लेकिन इशारा टुडेस चाणके का पोल भी यही कर रहा है कि बीजेपी की सरकार बनने वाली है मर्द प्रदेश में अब मैट्रीस का पोल क्या कह रहा है वो आप देख लिजेए बीजेपी साफ तोर पर 118 से 130 सीट इसमें भी मिलती दिखाई दे रही है कॉंगरस के खाते में यहाँ भी 97 से 107 सीट ही आती वी दिखाई दे रही है मतलब जादा तर एग्जेपी के लिए तो फिलाल यही इशारा कर रहे है एंटी इंकमबेंसी कहीं नहीं है प्रो इंकमबेंसी जरूर दिखाई दे रहे है अब मनोच का में रुक कर लेती हूँ मेरे सहियोगी जुड़ेव है मनोच बीजेपी के लिए तो बले-बले वाली यह सिचुएशन हो गई है पिछली बार के नतीजे के बाद इस बार एग्जिट पॉल ऐसी नमबर्स देंगे बीजेपी को सोचा था उसने भी डो सर्भे तो बीजेपी को 150 के पार भी ले गए और जो सबसे ऐहम बात है यूगि नूओस वे इट इनिडिया आपको लगतार चुनाओस जुड़ी पलपल की ख़़़ा हम जो दिखा रहे है उसके बात Congress के Camp जो है, उसको पूरे दो दिन से लगातारे एक बात कह रहा है कि जो सर्वे हैं, ये सरकार कोशिच कर रही है कि किस तरह से प्रिशासन को influence किया जाए, किस तरह से प्रिशासन पर pressure बना जाए, ये Congress का दावा है और जो यही वज़े है कि आज खुद पूरु बुक्मंत्री कमलाथ आज भोपाल पहुंच जाएंगे क्योंकि कल काउंटिंग शुरू होगी साथी साथ जो रणदीब सुरुजवाला पार्टी के महासच हुआ है मद्धिप्रदेश के प्रभारी हैं वो भी भुपाल आ चुके हैं और कॉंग्रेस की तरफ से अब तमाम कारिकरताओं को यह कहा जा रहा है कि वो सजग रहें लगातार मॉनिटरिंग करें लेकिन बीजेपी के कैंप में तो अच्छी खासी खुशी की लहर है अच्छी खासी खुशी की लहर जरूर है लेकिन यहाँ पर भी सवाल वही है राजस्थान माला की राजस्थान में बीजेपी जीती तो क्या बसंदरा राजे और मद्धिप्रदेश में बीजेपी जीती तो क्या शिवरात सिंग चौहान देखे एग्जेट पोल वीजेपी को आगे जरूर बता रहे हैं लेकिन मद्धिप्रदेश में इसी एग्जेट पोल के आकड़ों में पिछडने के बाद कॉंगरेस नेता और पूर्व सीम कमल नाथ नें कारेकर्टाओं में जोश बरने काम करते हैंğa दिखाई दे edil का मद्ध में मद्ध पूर्देश में कॉंग्रोंस की सरकार बन रही है एक्जेट पोल कli चाहिए कि कारेकर्टाओं के मनोबल गिराने के लिए इस तरीखे के आखड़ों कॉंग्रों कुछ एक्जेट पोल जान बूज कर इसलिए बनाए गए हैं कि कॉंग्रेस कारेकरता निराश होएं और जूटा महल दिखाकर अधिकारियों पर दबाव बनाया जाएं ये पढ़ियंत काम्याब होने वाला नहीं है कॉंग्रेस के सभी प्रदितकारी जिला अध्यक्स जिला प्रबारी मूचा संविटन के प्रमुक और प्रकोष्टों के प्रदितकारी अपने अपने काम में जुट जाएं और निश्पक्र मत गर्ना कराएं हम सब जीत के लिए त उससे एक खदम आगे निकलते वे ये कह रहे हैं कि ये ऐसा जानबुच कर किया जा रहा है ऐसे एक्जिट पोल के आकड़े लाए गए हैं देखे अगर एक्जिट पोल के आकड़े सही साबित हुए और कॉंग्रेस तिलंगाना में सत्ता के सिंगासन पर बैठती है तो ये क केसियार ने 2001 में TRS यानि कि तेलंगाना राष्टर समिती बनाई थी और अलग राज्य की मांग को लेकर ही राजुनीतिक आंदोलन शुरू किया था लंबे आंदोलन के बार 3 अक्टूबर 2013 को केंद्र की कॉंग्रेस सरकार ने तेलंगाना राज्य के गचन पर मुहद लगा केसियार को मंपर जीत मिल गई और इसके बाद 2019 में विधानसबा चुनाव लोगसबा चुनावों के साथ होने थे लेकिन एक साल पहले यानि 2018 मेई चंदरशेखर नाव ने विधानसबा बंग करके चुनाव करा दिया अब नतीजा इसका ये रहा कि मुख्य विपक्षी पा एक साथ कॉंग्रेस के पास सिर्फ साथ विधायक बचे रह गए थे तो आप इस बार तिलंगाडा में क्या होने वाला है ये फिलाल बड़ा सवाल अभी बना हुआ है हालाकि बीजेपी है कह रही है कि वो किंग मेकर रहेगी एक्जिट पोल के आकड़ों में आप चाहे भल से कम कई नाम और निशान यहां दिखाई नहीं देगा मेने से ओगी जसप्रीद जो नहीं है उनका में रुख खर लेती हूँ जसप्रीद किसके दावे में कितनी सट्राई है ये कल सामने आएगा लेकिन ग्राउंट पर आप मौजूद है जसप्रीद क्या कह रही है मांकी ह बिल्कुल शालिनी मैं सबसे पहले बड़ी खबर आपको बता दूँ कि जो रेवन्त रेडी कॉंग्रेस की प्रदेश अध्यक्षय है वो इलेक्शन कमिशनर के ओफिस पहुंच रहे हैं हम लोग इस वक्त ठीक सेक्रिटेरिट के सामने हैं दरसल वो कंप्लेन करने वाले हैं केसी आर ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है चार तारीको तो इसको लेकर की वो शिकायत करने वाले हैं कि केसी आर बैठक कैसे बुला सकते हैं कल नतीजे सामने आएंगे और ये सेंट्रल जो ये सेक्रिटेरिट है ये इस वक्त केनर बिंदू है इसी साल केसियार ने उद्गाटन किया था इसका और यहां पर कौन पहुंचेगा इसकी जुगत है हाला कि जो आंकड़े सामने आए है क्योंकि जादूई आंकड़ा साथ है 119 विधानसबा सीटे है एसे में कॉंग्रेस और बियारेस क्या साथ में आएंगे कॉंग्रेस को डर है होर्स ट्रेडिंग का वो कहती है कि बियारेस इसमें माहिर है बियारेस कॉंग्रेस पर आरोप लग रही है वार पलट वार का सिलसला यहां पर जारी है शानली हाँ और इन सब के बीच बिल्कुल इन सब के बीच अभी जस्पीज आपको अपडेट दे रही है कि शिकायत करने के लिए भी बियारेस पहुंचने वाली है